गुरु भगवान के शुक्राने हैं। एक दृष्टांत लेते हैं। महाभारत एक ग्रंथ है, उसके कई सारे वॉल्यूम्स हैं, मतलब कई किताबों का सेट मिला करके एक ग्रंथ बनता है महाभारत। उसमें ज़्यादातर पौराणिक पौराणिक कथाएँ हैं, प्राचीन काल की, राजाओं की, ऋषि मुनियों की, भगवान कृष्ण के जीवन की और ऋषि मुनियों के जीवन की बहुत सारी कथाएँ हैं। एक कथा भगवान कृष्ण के जीवन की ऐसी आती है। एक बार की बात है, एक सभा लगी हुई थी, कौरव पांडव सब साथ ही रहते थे उस समय, धृतराष्ट्र का राज्य चल रहा था। तो सभा में भगवान कृष्ण पधारे। तब तक दुर्योधन का कोई उनसे वैर नहीं था, ऐसा विशेष कोई वैर नहीं था। मानता तो थोड़ा सा उनसे, थोड़ा जैसे होता है ना कोई आदमी कटता है किसी से, थोड़ा बचता है, थोड़ा ध्यान मतलब पसंद नहीं करता उस टाइप से। खैर, तो ऐसी कोई बात नहीं थी, सभा में तो सब बैठते ही थे और सब बातचीत करते ही थे। भगवान कृष्ण ने उससे कहा दुर्योधन से कि मैं एक हीरों की थैली लाया हूँ, इसमें बहुत सारे हीरे हैं इस थैली में, जो यहाँ पर तुम्हारी सभा में जो श्रेष्ठ पुरुष तुम्हें लगते हों उनको एक एक हीरा दे आओ। इसमें से निकाल कर इस थैली में से एक एक हीरा उनको दे आओ जो तुम्हारी निगाह में श्रेष्ठ पुरुष हों। ठीक है, चलता है, सारी सभा में निगाह घुमाता है, देख दाख करके जैसे पाँच सात मिनट दस मिनट देखा, चला आया भगवान कृष्ण के पास कि मुझे तो इस सभा में कोई श्रेष्ठ पुरुष नहीं दिखा। देखिए, जिसका अपने में अहंकार होता है ना, अपने को जो बहुत बड़ा समझता है या कुछ समझता है, मैं मैं कुछ हूँ, दूसरे को अपने सामने कुछ समझता नहीं, भले जानता है। अब वहाँ भीष्म पिता में भी बैठे होंगे, उसके पिताजी धृतराष्ट्र भी बैठे होंगे, कृपाचार्य, द्रोणाचार्य, ये सब गुरु लोग बैठे होंगे, पर नहीं उसको समझ में आया कुछ। और आ गया वापस कि मुझे तो श्रेष्ठ व्यक्ति कोई सभा में दिख नहीं रहा ऐसा जिसको मैं आपने कहा हीरा दूं। अच्छा, कोई बात नहीं, बैठो तुम आराम से बैठो। भगवान कृष्ण थोड़ा सा इधर उधर निगाह करके कि बात आई गई सी हो जाए, फिर युधिष्ठिर को बुलाया।
अच्छा अब तुम जाओ इस सभा में जो श्रेष्ठ पुरुष तुमको दिखाई दें उनको एक एक हीरा देना। युधिष्ठिर चले तो उनको तो एक के बाद एक, एक के बाद एक श्रेष्ठ पुरुष मिलते गए, एक एक हीरा सबको देते गए। थोड़ी देर हो गई देते देते तो लगा उनको ये तो थैली ख़त्म हो जाएगी और अभी तो बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। तो आता है भगवान कृष्ण के पास कि इसमें तो हीरे कम हैं, मैं काफ़ी को दे चुका हूँ, लेकिन अभी तो बहुत सारे श्रेष्ठ पुरुष लोग यहाँ बैठे हुए हैं, ये तो हीरे ख़त्म हो जाएंगे, बीच में अच्छा नहीं लगेगा, तो आप इसको या तो दोबारा भरवा दीजिए या ऐसे कुछ। दृष्टांत यही है बस। तो इसमें ये समझ में आता है, बुरा जो देखन में चला बुरा न मिलिया कोई, जो दिल खोजा अपना मुझसे बुरा न कोई। व्यक्ति व्यक्ति की निगाह में दूसरे श्रेष्ठ कौन है? अपने को जो बड़ा जानता है उसके लिए कोई श्रेष्ठ नहीं मिलेगा, और जो आपस को कुछ कर न जनावे, गुरु ग्रंथ साहब में शब्द है, अपने को जो कुछ करके नहीं जानता सो पंडित, उसको पंडित कहा। पंडित मतलब विद्वान, विद्वान। श्रेष्ठ पुरुष अब वो थे नहीं थे वो मैटर नहीं है, दृष्टांत क्या है वो हम ये देख रहे हैं कि युधिष्ठिर श्रेष्ठ पुरुष हैं, उनको सारे श्रेष्ठ मिल रहे हैं, जितने उनकी सभा में बैठे हैं सब श्रेष्ठ हैं। तो ये दृष्टिकोण हो गया ना अपना ऐसे। अब पहली बात तो ये आती है कि भगवान कृष्ण जहाँ मौजूद हैं, भगवान स्वयं जहाँ मौजूद हैं, तो सबसे पहला हीरा तो उनको दिया जाना चाहिए। हम लोग अपनी तरफ देखें, दुनिया में माननीय सम्माननीय लोग हमको नज़र आते हैं, वो पैसे वाला है, वो पद वाला है, ये एमएलए है, ये एमपी है, मिनिस्टर है, ये है वो है, ये सब हमको दिखते हैं, ये बड़े डॉक्टर हैं, ये बड़े इंजीनियर हैं, ये बड़े साहब हैं, ये शहर के बड़े वो हैं, ये बड़े पद वाले, प्रतिष्ठा वाले, मान सम्मान वाले, पैसे वाले, सब बहुत हमको नज़र आते हैं बड़े। भगवान हमको नज़र आते हैं। सबसे बड़े कौन? अपने शहर का सबसे बड़ा आदमी कौन? अगर ऐसे अचानक आप किसी से पूछ लें तो वो हक पका, एकदम सक पका के, अब मेयर, मेयर, मेयर इस शहर का मेयर, नहीं नहीं एमएलए, नहीं नहीं, वो एक मिनिस्टर हैं इसी शहर के एक हैं, हमारे स्टेट के मिनिस्टर हैं, ऐसे करके ध्यान जाएगा उसका। सबसे बड़ा कौन? भगवान। इसीलिए हमारे गुरु एक बात कहते हैं, भजन ठीक है हम करते हैं, लेकिन भजन का असर हमें ज़्यादा नहीं दिखाई देता। भजन का असर हमें बहुत ज़्यादा नहीं दिखाई देता। क्या कारण है? जिनका भजन हम कर रहे हैं, क्या हम उनको सबसे श्रेष्ठ मानते हैं, सबसे बड़ा मानते हैं? दुनिया के मालिक हैं भगवान। क्या हमें नाम जपते हुए ध्यान रहता है कि वो मालिक हैं इस संसार के और मेरे कौन लगते हैं वो? क्या उनसे संबंध बनाया है हमने? बात तो बहुत चलती है संबंध की, बनाते भी हैं हम, फिर भूल जाते हैं। रोज हर समय नहीं याद रहता। अभी पूछेंगे आपने क्या संबंध में, हाँ हम उनको, हम उनको ये मानते हैं वो मानते हैं, एकदम एकदम ऐसे याद करके आप बोल रहे हैं। क्या दिन भर जैसे अपना बेटा याद रहता है, एक माँ को अपने बच्चे याद रहते हैं, बच्चों को अपनी माँ याद रहती है, क्या ऐसे भगवान हमको याद रहते हैं? हर समय भूलता ही नहीं। माँ, बेटे को माँ कभी भूलती होगी? मेरी माँ है, उसको याद करना पड़ता होगा ये मेरी माँ है। कभी अचानक कोई पूछ ले कौन है तुम्हारी माँ है, उसके लिए एकदम से निकलेगा माँ है। और भगवान कौन है हमारे? देखिए स्पॉन्टेनियस हमारे अंदर में क्या उसी समय तत्काल अंदर से क्या भाव आता है? भगवान मा, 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 मालिक हैं, मालिक हैं। हमारी बोली, हमारा हमारा बोलने का तरीका, हमारा बोलने का ढंग बता देता है कि अंदर में हमारे क्या है। नहीं नहीं वो तो सबसे बड़े हैं। नहीं नहीं क्या होता है? नहीं नहीं वो सबसे बड़े हैं। नहीं क्यों लगा रहे हो? भगवान सब कुछ हैं, सबसे बड़े हैं, इस दुनिया के मालिक हैं। और जैसे हम कहते हैं हमारे माता पिता, माता पिता तो शरीर वाले कब तक रहेंगे, बहुतों के तो नहीं होंगे, बड़ी एज वाले जितने सत्संग सुन रहे हैं अब उनके माता पिता शायद नहीं रहे होंगे, तो अब वो तो नहीं रहे। लेकिन भगवान हमारे कब के माता पिता, जन्मों जन्मों के माता पिता, हर जन्म में ज्ञान अधूरा छोड़ आए थे, पन्ने जैसे ज्ञान के मोड़ आए थे, रहम हो गया भगवान मिल गए, कृपा हो गई इस जन्म में हम पर कि गुरु ने हमको भगवान से मिला दिया। गुरु गोविंद दोनों खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंद दियो मिलाए। तो गुरु जी आपके शुक्राने हैं, आपने मुझे भगवान से मिला दिया। कैसे मिला दिया? बता दिया, पता बता दिया, भगवान इस संसार के मालिक हैं, निराकार रूप से हैं, इसलिए दिखते नहीं हैं। परेशान मत हो, वो यही हैं, अभी हैं, तुम्हारे साथ हैं, तुमको दिखते नहीं, चिंता मत करो, परवाह मत करो, ध्यान मत दो। गुरु बता रहे हैं, शास्त्र बता रहे हैं। तीन चीजें होती हैं देखिए, गुरु, शास्त्र और एक हम।
ऐसा कहते हैं कि अगर हमको कोई चीज़ नहीं आती तो गुरु बताएँ और शास्त्र बताएँ तो मान लेनी चाहिए। कहा जाता है, समझदारी इसी में है कि हमको कोई चीज़ नहीं पता तो जो गुरु बता दें और शास्त्र बता दें वो मान लो। तो गुरु ने बता दिया, शास्त्रों ने बता दिया, सर्वोपरि भगवान है, सर्वोच्च, सर्वोपरि, सब कुछ जगत के आधार, जगत के सब कुछ भगवान है। हमको नहीं दिखते तो कोई बात नहीं, निराकार रूप से यहाँ अभी स्थित हैं, यहीं पर हैं, अभी हैं, मान लो। और वो हमारी एक एक बात सुनते हैं। कभी आपने एक जोक टाइप का सुना होगा कि अगर चींटी के घुंघरू बाँध दो, चींटी के पैरों में घुंघरू बाँध दो, उसकी आवाज़ भी भगवान सुनते हैं। उनके हर तरफ कान है, वो सब जगह हैं, ठसाठस चित घन। शास्त्रों ने उनके लिए शब्द प्रयोग किया चित घन। चित घन, चित कहते हैं ज्ञान स्वरूप। ज्ञान के द्वारा जिनको जाना जाता है वो ऐसे परमात्मा घन, घन कहते हैं ठसाठस जो भरा हो, ठसाठस घन। घन मतलब जिसके अलावा और कोई चीज़ हो ही ना, ठसाठस जो भरा हो। निराकार साकार सब रूप में वही भगवान है। भगवान ने गीता में कहा वासुदेव सर्वम, मैं सर्वत्र सर्वव्यापक, सब कुछ मैं ही हूँ, सब मैं ही बना हूँ। सब का मतलब सब। हम सुन लेते हैं, बोल भी देते हैं, सब कुछ भगवान ही बने कह दिया। फिर देखने लगे ये दीवार है, ये पेंटिंग है, ये कुर्सी है, ये मेज है, ये स्टूल रखा है, वो टब रखा है, वो वाटर कूलर रखा है, वो मेज रखी है, कंप्यूटर रखा है, ये है वो, ये सब दिखता रहता है हमको। दिखेगा तो यही, लेकिन अंदर की भावना में चेंज आया, सब कुछ भगवान है, सब गोविंद है, सब गोविंद है, गोविंद बिन नहीं कोय, सबे घट राम बोले, राम बिना को बोले रे। ये गुरु ग्रंथ साहब के शब्द हैं। सब गोविंद है, सब गोविंद है, गोविंद बिन नहीं कोई, सबे घट राम बोले, राम बिना को बोले रे, राम बिना को बोले रे। कौन बोले? और कोई है ही नहीं दूसरा। राम के बिना कौन बोलेगा? और कोई दूसरा है ही नहीं। सब है घट, घट मन शरीर, शरीर या घट, हर चीज़ को जो भी दिख रही है घट है, शरीर को घट कहते हैं वैसे तो। सब है घट राम बोले, सब मुख से भगवान बोल रहे हैं। अब आप बोलेंगे कहीं कोई गलत सलत भी बोल रहा है, वो छोड़ो, उस पर व्यवहार पे मत जाओ आप।
जब परमार्थ की बात करते हैं तो व्यवहार को साइड कर देते हैं, और जब व्यवहार में जाते हैं तो ठीक है, फिर when in Rome do as Romans do, व्यवहार में जाओ तो व्यवहार की तरह ही चलो। भगवान ने कहा भी जब ज्ञानी जन व्यवहार में जाते हैं तो वो भी वैसे ही आचरण करते हैं जैसे अज्ञानी लोग आचरण करते हैं। क्यों, क्या करेंगे? मम्मी को मम्मी नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे? दादी। व्यवहार में तो जैसे आचरण जो सब लोग करते हैं वैसे ज्ञानी भी करते हैं, उसी तरह बात करना, उसी तरह बैठना उठना, जैसे खाते हैं सब लोग वैसे ही खाएंगे, जैसे पीते हैं वैसे पिएंगे, जैसे जैसे करते हैं वैसे हाथ से काम करते हैं, पैरों से थोड़ी करेंगे, हाथ से ही करेंगे, जैसे जो होता है वैसे ही सब नेचुरल। लेकिन अंदर के ज्ञान में फ़र्क है। अज्ञानी जानता नहीं है कौन भगवान, कहाँ भगवान, ठीक है सुना भी है, मानता भी है, लेकिन जानता नहीं है। ज्ञानी जन मानते हैं पहले, फिर जानते भी हैं सर्वत्र भगवान है। देखिए, मानना हमको खूब आता है, ऐसा नहीं कि मानना नहीं आता हमको। किसी लड़की की जब शादी हो रही, फेरे हो रहे होते हैं, तब तक पूछो तुम्हारी शादी हो गई, चल रही है, चल रही है, शादी चल रही है, हाँ हाँ रुको। फिर फेरे हो जाते पूरे सात हो गए, पंडित जी कहते हैं अब बेटा अपने सास ससुर के पैर छो, दोनों जने लड़के के माँ बाप हुए, लड़की के सास ससुर हो गए, अब अब हो गए, फेरे हो गए पूरे, मंत्र हो गए, सब हो गया, अब बेटा पैर छो, अब ये तुम्हारे आज से सास ससुर हैं, ये तुम्हारे पति हैं। पति से कहेंगे मांग भरो सजना, नहीं पंडित जी तो नहीं कहेंगे, उसको कहेंगे तुम मांग भरो इनकी, और रुपया लो चांदी का या अंगूठी लो सोने की, उससे ही करो, जो, जो भी प्रोसेस होता है कर करा के अब अब शादी हो गई बेटा आपकी, शादी हो गई। अब लड़की के माता पिता ठंडक पै गई। क्या मतलब? सब विवाह का कार्यक्रम बड़े अच्छे से हो गया, कोई झंझट नहीं पड़ा, बड़ा शुक्राना है। हमने गुरुजी को कार्ड भेजा था, कोविड के टाइम में जा तो सकते नहीं थे, हमने कोरियर कर दिया था, उनका जो है फ़ोन में मैसेज आ गया था कि लड़का वो आ, आप बच्चों को बहुत बहुत शुभकामनाएं विवाह की, और ऐसे करके, तो हम तो तभी समझ गए थे अब इनका कार्यक्रम सब सही हो जाएगा, और हो गया, सब बढ़िया तरीके से हो गया। गुरुजी के बहुत बहुत शुक्राने, भगवान के बहुत शुक्राने, भगवान ने पूरी लाज रख ली, सब काम बढ़िया से हो गया। ये पंडित जी की तरह नहीं बोल रहा हूँ मैं, कोशिश कर रहा हूँ कि जल्दी समेट दूँ, बातचीत लंबी हो रही है ना।
तो सब कार्यक्रम हो गया, बहुत शुक्राने बहुत शुक्राने, बस हो गया। अब लड़की अब फेरे डालने के लिए वो क्या कहते हैं, पग फेरा कहते हैं ना। अब आई अगले दिन लड़की, तो कुछ ऐसा हुआ कि भाई तीन दिन रुकना है, कुछ मुहूर्त की बात रही होगी कुछ, तो लड़के ने कहा मुझे भी कुछ काम है अपने ऑफिस का, तो मैं अब तीन दिन बाद आके ले जाऊंगा। अब वो जो तीन दिन है लड़की वहाँ रहती भी है, लेकिन मन नहीं लग रहा है अब मैके में। देख रहे हैं आप, मानना उसको खूब आता है, अब वो घर मेरा हो गया, अब वहाँ वो पति मेरे हो गए, अब वो सास ससुर मेरे हो गए, अब वहाँ के जो लोग हैं उनका थोड़ा सा मिलनी मिलनी हुई है, सब मिले हैं लोगों ने, वो क्या मुंह दिखाई होता है, सब देखा है, उसने भी देखा है, ये बुआ सास हैं, ये फलानी है, फलानी है, फलाने फलाने, ये सब देखा ही, वो हैं, वो हैं, वो हैं, ये है, वो है, ये है, वो है। तो ऐसे करके अब उसको वहाँ की बातें याद आ रही हैं। अब मैं किस संबंध छूट गया। पंडित जी ने क्या कह दिया सात फेरे डलवा के, कौन सा कहाँ लिख गया, कौन सा क्या परिवर्तन हो गया। अगर अगर आप शादी को ऑब्जर्व करें तो मुझे तो गुड्डे गुड़ियाओं का सा खेल लगता है कि ऐसा क्या हो गया कि इसकी शादी हो गई, अब वो लड़की बिल्कुल वहाँ की हो गई, ससुराल की हो गई, कितना चेंज आ गया। अब थोड़े एक साल बाद आएगी, हमारे घर में ये होता है, हमारे घर में होता है, मम्मी भी मन में सोच सोच के मुस्कुरा रही है, देखो एक साल में ये लड़की कितनी चेंज हो गई। एक समय था जब कहा करती थी मम्मी हमारा घर, इस वाले घर को कहती थी, हमारा घर थोड़ा इधर एक एक आध जगह पेंटिंग ख़राब हो रही है, मम्मी घर में पेंटिंग करा लेते, मतलब हमारा घर। अब पेंटिंग वो कुछ ख़राब हो रही है, कुछ हो रही है, अब नहीं कह रही पेंटिंग करा लेते हैं, अब वो घर उसका हो गया। मानना खूब आता है हमको। गुरु कह रहे हैं मान लो तुम्हारे सब कुछ भगवान है, इस दुनिया के मालिक भगवान है, वो तुमको दिख नहीं रहे लेकिन तुम मान लो। कोई चीज़ हमारी होती है, कहाँ लिखा होता है मेरी है, पर हम मान लेते हैं किताब मेरी, पेन मेरा। पेन से कितना अपनापन हो जाता है। ये स्टूडेंट लाइफ को याद करिए, बढ़िया पेन जब मिलता था हमको, पैसे की कमी होती थी, कोई अच्छा पेन कभी मिल गया तो उसको जेब में लगाए लगाए घूमते थे, ज़रा भी उससे अलग नहीं होना चाहते थे, पेन को छोड़ना नहीं चाहते थे, उठा ले गया फिर खो गया फिर। मेरा पेन कहाँ लिखा था मेरा पेन। एक बार मान लीजिए झुके कुछ उठा रहे थे, अचानक जेब में से पैर पेन सरक गया, नीचे गिर गया, हमें पता नहीं चला, किसी लड़के ने देख लिया, उठा के ले गया, अब वो उसका पेन हो गया। कौन सा मेरा पेन? मानी माना हुआ संबंध ही तो है संसार से। मेरा घर जो हम कहते हैं, एक दिन आने का एक दिन जाने का, जब शरीर शांत हो जाता है लोग उठाकर ले जाते हैं शमशान में फूक आते हैं, कौन सा किसका घर, कौन सा किसका घर? हम कह रहे हैं मेरा घर, मेरा मेरा कौन सा घर?
मेरी चीज़, मेरा कपड़ा, मेरा ये, मेरा वो, मेरा करते रहते हैं हम सारा टाइम। क्या मेरा मेरा क्या है हमारा इस संसार में, क्या साथ लाए थे, क्या साथ ले जाएंगे। विचार करता है ना आदमी तो समझ में आता है। तो गुरु बताते हैं तुम्हारे सब कुछ भगवान है, सब कुछ भगवान को अपना मानकर अब भजन करो, देखिए कैसे मन लगता है। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई। अब भजन में मन लगेगा, अब दिल से करेंगे, अब खाली मुंह से नहीं करेंगे, अब दिल से करेंगे, अंदर से करेंगे। हे नाथ, हे नाथ, हे नाथ। श्रीमद भगवद गीता 17वां अध्याय हमारा चल रहा है, श्लोक 16। पिछली बार ये अधूरा रह गया था। एक बहुत पुरानी घटना याद आ गई। मेरापन जो आदमी करता है, हमारे दादाजी जो थे, मेरे दादाजी वकील थे। एक किस्सा मुझे याद आ गया, बहुत ऐसे बहुत ज़्यादा तो याद नहीं है, पर आप सुनेंगे तो समझ जाएंगे दुनिया की क्या कहानी है। शॉर्ट में सुनाने की कोशिश करता हूँ। एक आदमी यहाँ अलीगढ़ के आसपास शहर हैं, तो खुर्जा से एक व्यक्ति आया, काफ़ी गुस्से में था। उसने अपने जीवन की कथा सुनाई और कहा कि मेरा लड़का जो है, नहीं मेरा भाई जो है, छोटा भाई, तो काफ़ी बुरा भला कह रहा था उसके लिए। तो दादाजी ने उसको कहा था तुम अगले हफ्ते आना, विचार करना थोड़ा, अगले हफ्ते आना, मैं तुम्हारे कागज़ों को देख लेता हूँ, जो तुम कह रहे हो कार्रवाई करनी है, कागज़ों को तुम्हारी स्टडी कर लेता हूँ। तो जब अगले, अगले हफ्ते आया था तब भी वो काफ़ी गर्म था, काफ़ी गर्मी में था, गुस्से में था। तो दादाजी ने उससे ये कहा, देखो एक मिनट, मैं तुम्हारी बात को रिवाइज़ कर लेता हूँ। तुम जो कह रहे थे कि तुमने अपने छोटे भाई के लिए जब माता-पिता का शरीर शांत हो गया तो सब कुछ करा, तुम नाइन्थ पास रह गए, लेकिन तुमने अपने लड़के को इंजीनियरिंग करा दी, उसके बाद उसकी नौकरी लग गई दिल्ली में, वो दिल्ली में रह रहा, तुमने उसकी शादी भी करा दी, और उसके बाद वो दिल्ली में, क्योंकि अब वहाँ कोई घर लेके रहना पड़ रहा था तो उसको तनख्वाह कम पड़ रही थी, वो तो तुम्हें कुछ दे नहीं पा रहा था, उल्टा तुम उसकी हेल्प कर रहे थे। एक बार वो कहीं गिर पड़ा था तो उसके चोट लग गई थी, कुछ उसके पेट में कुछ घुस गया था और उसके किडनी डैमेज हो गई थी। तो भाई ने अपनी किडनी जो है उसको डोनेट करी थी और सारा उसका इलाज कराया था, सब कुछ करा था। और आज जो है वो लड़, वो भाई जो है वो जैसे अपने काम में बिजी है और भाई की तरफ ध्यान नहीं दे रहा है और अपना एक फ्लैट खरीदना चाह रहा है दिल्ली में। तो कह रहे थे कि मैं चाहता हूँ इसके खिलाफ मैं कुछ कार्रवाई करूँ, ये फ्लैट नहीं ले।
तो दादाजी ने बहुत समझाया कि देखो इस दुनिया में तुम क्या साथ लाए थे, क्या साथ ले जाओगे, तुमने जो करा अपनी खुशी के लिए करा। अभी केस वेस करोगे, ठीक है मैं करा दूंगा, जीत भी जाओगे तुम, लेकिन इसका परिणाम कुछ नहीं निकलेगा। वो भाई तुम्हारा नहीं हो सकता जैसे वो पहले था। अब तो बेटर यही है कि तुम उसको माफ़ कर दो, भूल जाओ और अपने बच्चों की तरफ ध्यान दो, अपने घर की तरफ ध्यान दो, अपना काम करो, अपने काम की तरफ ध्यान दो, उससे ध्यान हटा लो। ये, ये एक घटना है जो बहुतों ने सुनी होगी अपने जीवन में, उनके साथ ऐसा हुआ, उनके साथ ऐसा हुआ। हो सकता है हमारे कोई सत्संगी भाई बहन भी सुन रहे हों, उनको भी लग रहा हो कि हाँ हमारे जीवन में भी कुछ ऐसी घटना हुई थी, किसी के लिए हमने बहुत कुछ करा लेकिन वो बाद में बदल गया। ये जीव, ये संसार की कहानी है इस तरह की ना। तभी ये कहावत बनी, नेकी कर कुएं में डाल, नेकी कर दरिया में डाल। तो अपना अच्छा काम करो, तुमको जो करना है करो, बाकी भूल जाओ। आपको बताया था ना, हमारे गुरु दादा भगवान के जीवन की भी एक घटना ऐसी हुई थी। एक आदमी की बहुत हेल्प करी उन्होंने, और जब उनको हेल्प की ज़रूरत पड़ी तो वह आदमी गायब हो गया, उसने हेल्प नहीं करी लौट करके। तो उनके गुरु ने कहा कि तुम्हारा जीवन देने के लिए है, लेने के लिए नहीं। तो कैसे भी मान लीजिए दुनिया ऐसी है वैसी है, या मेरा जीवन देने के लिए लेने के लिए नहीं, या लोग ऐसे हैं वैसे, कुछ भी आप कहते रहो, कुछ भी करो, अब जो है वो है। तो बेस्ट चीज़ वही निकल के आती है। गुरु जो कहते हैं कि इस संसार में कुछ रहने वाला है नहीं, कुछ साथ लाए थे नहीं, कुछ साथ जाएगा नहीं। काम करो अपना, अपना do your best, leave the rest. अपना काम करो, अपना अच्छे से करो, बाकी भगवान के समर्पित कर दो सब। भगवान ने कहा भी गीता के ला, लास्ट वाले चैप्टर में, हे अर्जुन तू मेरे समर्पित हो जा, मेरी शरण में आ जा, मैं तुझे हर ताप और पाप से मुक्त कर दूंगा। यानी जो भी जीवन में तू झंझट समझ रहा है, जो तकलीफ है, परेशानी है, ये है वो है, वो मैं सब दूर कर दूंगा, तू मेरी शरण में आ जा। हे अर्जुन तू कर्तव्य कर्म कर और सब समय में मेरा स्मरण कर। अपना कर्तव्य कर्म करो, बाकी भगवान को याद करो, नाम जप करो, भजन करो, पढ़ो लिखो, भगवान की के बारे में गीता पढ़ें, भागवत जी पढ़ें। महाभारत भी एक ऐसा ग्रंथ है, कभी आपको मिले या महाभारत की कहानियाँ करके एक पुस्तकें आती हैं, गीता प्रेस गोरखपुर की भी हैं शायद, तो महाभारत की कहानियाँ से कहानियाँ जो हैं वो भी अच्छी पढ़ने लायक हैं, बहुत सीखने को मिलता है उनसे। इसीलिए सोलहवें श्लोक में भगवान कह रहे हैं मन की प्रसन्नता।
मनः प्रसाद, मन की प्रसन्नता, क्योंकि संसार में वस्तु, व्यक्ति, घटना, परिस्थिति, संयोग वियोग, देश काल, अलग-अलग जगह, अलग-अलग समय, हर समय प्रसन्नता एक सी नहीं रह पाती आदमी की, क्योंकि संसार सब परिवर्तनशील है, वस्तुएं बदलती रहती हैं, व्यक्ति बदलते रहते हैं। देखा ना आपने, उसने कहा बताया कि मेरा भाई बदल गया, इतना बदल गया। अब बदल गया या समय की वो कहो, अब उसको भी तो बेचारा अपना काम नहीं करना क्या? अब उसकी फैमिली, तुमने शादी कर दी, फैमिली हो गई है, वो भी तो बसाएगा ना, वो भी तो घर बनाएगा ना। उसके व्यू पॉइंट से देखिए तो वो भी ठीक है अपनी जगह, और इनके व्यू पॉइंट से देखिए तो ये भी ठीक है अपनी जगह, दोनों ठीक है। पर अब क्या करें, है ना? इसका नि-, कुछ निष्कर्ष तो समझ में आता नहीं, कुछ जवाब तो समझ में आता नहीं कि यूँ करो यूँ। अब कहने वाले तो बहुत बात बनाएंगे, सब अपनी अपनी तरह बोलेंगे, बड़े वाले बड़े की तरफ से बोलेंगे, छोटे वाले छोटे की तरफ से बोलेंगे। अब क्या सही है क्या गलत है, अब ठीक है ना, अब इन चक्करों में पड़ेंगे तो टाइम वेस्ट है, कोई फ़ायदा तो है नहीं। जिसकी उत्पत्ति होती है वह वस्तु स्थायी रहने वाली नहीं होती, उसका विनाश भी होता है। तो इसलिए मन की प्रसन्नता बनी रहे। अगर हम वस्तुओं को, व्यक्तियों को, घटनाओं को, परिस्थितियों को, चीज़ों को, इसको, उसको, देश को, काल को, इनको अपना मन देंगे, मन, मन में बसाएंगे इन चीज़ों को, जैसे उसने अपने भाई को बसा लिया, तो सुख नहीं बना रहेगा, प्रसन्नता नहीं बनी रहेगी। हो गया ना, उसको बहुत क्रोध आ गया, बहुत अंदर में बुरा लगा, बहुत ज़्यादा, बहुत दुख हुआ, तो प्रसन्नता चली गई ना। दुर्गुण दुराचारों से संबंध विच्छेद होने पर, दुर्गुण और दुराचार, वस्तु, व्यक्ति, घटना, परिस्थिति, देश, काल, इनमें से अपने मन को निकाल लो, क्योंकि इनमें दुर्गुण और दुराचार रहते ही हैं और हमारे मन में भी रहते हैं। हम भी किसके सगे हैं? आप बता दो वो गलत था, वो गलत था, वो गलत था, आप बता दो आप कितने सही हो, आपने कभी कोई गलती नहीं की, आपने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया, आपका कभी कोई आचरण गलत नहीं था, आपने कभी किसी के साथ कोई गलत नहीं किया, आप हमेशा सही थे, हमेशा सही करते आए, हमेशा अच्छा करते आए। देखो ना, अपनी तरफ अगर हम देखें तो हमसे भी तो गलतियां हुई हैं। तो जिसके मन में संसारी बातों को लेकर, ये देश काल, वस्तु, व्यक्ति, घटना, परिस्थिति, ये सारा जो है इनको लेकर अशांति नहीं होती, जिसको, जिसके मन में, उसका मन हरदम, हरदम प्रसन्न रहता है, अशांति नहीं होती।
क्योंकि उसने संसारी मनुष्य, धन संपत्ति, स्त्री पुत्र आदि नाशवान चीज़ों का सहारा नहीं लिया है, तो उसका मन कभी अशांत नहीं होता। उसको मालूम है ये सब व्यवहार की चीज़ें हैं, व्यवहार में है ये सब। व्यवहार संसार का नाटक मान लीजिए चल रहा है। पिक्चर देखने हम जाते हैं तो पिक्चर में हम हीरो का सारा व्यवहार देखते हैं, सारा उसका उसका परिवार देखते हैं, सब देखते हैं। कौन कौन सी मूवी हम साथ साथ है टाइप की, वो अमिताभ बच्चन है, उसकी वाइफ जया भादुड़ी है, उसके बच्चे हैं, बेटे हैं, शाहरुख खान है, ये है वो है, ये बेटे बने हुए हैं, ये बेटे, फिर उनकी शादियाँ कर दी, वो एक एक बीवियाँ, ये हो गया वो हो गया, शादियाँ हुई, बड़ा वो कौन सी एक पिक्चर आई थी उसमें पूरी शादी अटेंड कराए, कहते हैं बिना खाए पिए शादी अटेंड कराए, हम आपके हैं कौन, पूरी शादी अटेंड कराए, पूरी पिक्चर तीन घंटे की पूरी शादी अटेंड कराए, खाने पीने को कुछ ना मिला, बस ये फर्क था। तो ऐसे ही संसार है, इसमें जो मन देता है वो सुखी दुखी होता रहता है, मना प्रसाद नहीं बना रहता उसका। मन की शांति, मन की एक रसता, मन की प्रसन्नता, एक रस, एक रस मतलब जिसमें उतार चढ़ाव ना हो, वो नहीं बनी रहती अगर हम संसार में मन देते हैं तो। और अगर भगवान को मन देते हैं तो मना प्रसाद हमारा बना रहता है। ये बात है। निचोड़ निकल के आया कि अगर मन को प्रसन्न रखना है तो संसार को मत लाओ मन में, बाहर का संसार बाहर रहने दो। बाहर का ये सब कार्यक्रम, ये सब जैसे हम आपके हैं कौन पिक्चर, क्या बाहर की बाहर रही, जितनी देर आप बैठे रहे उतनी देर शादी अटेंड करते रहे, पर जब बाहर निकल आए हॉल से तो गई। तो ऐसे ही ज्ञानी जन कहते हैं संसार को मन में मत लाओ, इसको बाहर रहने दो। बाहर रहेगा तो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ेगा, और जितना संसार तुम्हारे मन में आएगा ये तुमको दुखी करेगा और एक दिन रुला भी सकता है। इसको मन में मत लाओ, ऐसी चीज को मन में मत लाओ जो रुलाए कभी। तो मन की प्रसन्नता तभी रहेगी जब सहारा हमने भगवान का लिया है, संसार का नहीं। यदि साधक न रहने वाली चीज़ों का सहारा छोड़कर नित्य निरंतर रहने वाले प्रभु का सहारा ले ले तो फिर पदार्थ, व्यक्ति आदि के संयोग वियोग को लेकर उसके मन में कभी अशांति और हलचल नहीं होगी।
ये बात है। हम क्या करें? सबका हित करने का भाव हो हमारा और अपनापन किसी के प्रति ना हो। अपनापन, अंदर वाला अपनापन, है ना? मानने की जैसे बात चली, मानने की आदत है हमको, तो वो जो हमने मान लिया संसार को अपना, उसको छोड़ दो, भगवान को अपना मान लो। संसार बाहर है, उसको बाहर ही रहने दो, भगवान को अपना मान ले। हे नाथ, मैं आपका हूँ, आप मेरे हैं। फिर पूछा, मन की प्रसन्नता का और बताइए, और क्या उपाय है? तो ये पिछली बार भी लिया था, जो शरीर के लिए हितकारक, भला करने वाला शरीर का, एवं नियमित भोजन करने वाला है समय के हिसाब से, सदा एकांत में रहने के स्वभाव वाला है, समय अपना थोड़ा शांति में बिताता है। एकांत, एकांत वहाँ है जहाँ हमारा मन नहीं है, मतलब मन में कोई इच्छा नहीं है तो एकांत है, और मन में इच्छाएँ हैं तो भीड़ है। मन में इच्छा नहीं है तो एकांत है, और मन में इच्छा है तो भीड़ है। एकांत में रहने के स्वभाव वाला है। इच्छाएँ आप कह सकते हैं ऐसे कोई जीवन चलेगा बिना इच्छाओं के? देखिए, एक आवश्यकता होती है, एक इच्छा होती है, बात कई बार चलती है, इसको मिलाना नहीं चाहिए। एक आवश्यकता तो ठीक है, वो ज़रूरत की चीज़ रहती है, भाई शाम को आटा नहीं आएगा, घर में नहीं लाओगे तो रोटी कैसे बनेगी, ये आवश्यकता है। तो आवश्यकताओं के लिए ठीक है, कोशिश प्रयास करता ही है आदमी, इच्छाओं को साइड रखो। किसी के पूछने पर कभी कोई हित की उचित बात कह देता है, अर्थात बहुत ही कम मात्रा में बोलता है, बोलना भी उसका कम होता है। कोई पूछे तो हित की बात कह दे, नहीं तो अपना शांत रहता है, चुप रहता है। जो सोना और घूमना कम करने वाला है, सोएँगे बहुत ज़्यादा तो टाइम वेस्ट होगा, घूमेंगे बहुत ज़्यादा तो टाइम वेस्ट होगा। इस प्रकार जो शास्त्र की मर्यादा के अनुसार खान पान व्यवहार, व्यवहार में सब आ गया। व्यवहार में ये कामकाज करना, स्वाध्याय, पढ़ना लिखना, सोना, समय से जागना, घर के काम करना, अपने काम करना, जरूरी काम करना, पूजा पाठ करना, भजन करना, पढ़ना लिखना, ये सब आ गया। आदि का सेवन करने वाला है, वह साधक बहुत ही जल्दी चित्त की प्रसन्नता को प्राप्त हो जाता है।
बड़े लोग एक बात कहते भी हैं, कभी आपने सुना होगा कि अगर करने वाला काम तुमने नहीं करा तो तुमने टाइम वेस्ट कर दिया। जैसे मान लीजिए हम किसी व्यक्ति को यहाँ से अलीगढ़ से दिल्ली भेजें, भाई ये सामान हमारा ले आना, वो गया दिल्ली, कर कर आके लौट आया, हमने कहा सामान, अरे वो तो मैं भूल ही गया, तो सारा वेस्ट हो गया ना टाइम, पैसा भी वेस्ट हो गया, स, टाइम भी वेस्ट हो गया। तो करने वाला काम कर लो पहले, तो तुम हमारा काम कर लेते, फिर भले कुछ भी करते तो कोई बात नहीं थी, तुम हमारा सामान ही नहीं लाए, ये बात। तो वो साधक प्रसन्न रहते हैं जो करने वाला काम अपना पूरा कर लेते हैं, जो संसार में मन अपना ज़्यादा न रखकर भगवान में रखते हैं और अपना कर्तव्य कर्म करते रहते हैं। तो गुरु भगवान के शुक्राने हैं। आज भी कुछ और जो बातें चल गई सत्संग की, तो फिर अगली बार इसको पूरा कर लेंगे। गुरु भगवान के शुक्राने हैं। राधे राधे भगवान जी।